राधी राधी तो बहुत बार लोग ये कहते हैं कि जिन्दगी एक बार मिलती है जिन्दगी एक बार नहीं मिलती है, मौत एक बार मिलती है जिन्दगी हर रोज मिलती है, नई उमंग के साथ, नई आशाओं के साथ सूरे को ही देखिये, चाहे वो अमीर का घर हो या गरीब की कुटिया सूरे की रोशनी सब घर में एक जैसी ही पड़ती है ये हम पर निर्भर करता है कि हम खिड़की कितनी खोड़ते हैं मतलब हम अपनी बारे में किस तरह से सोचते हैं बहुत बार लोग हमें कुछ भी कह देते हैं और हम यकीन कर बैठते हैं कि भगवान ने हमें कुछ खास नहीं बनाया लेकिन मेरी आज की कहानी सुनने के बाद में आपको भी लगेगा कि हाँ मेरे में वो बात है मैं भी खास हूँ और मैं कुछ पास सकता हूँ या कुछ पास सकती हूँ मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इस कहानी से आपका मार्क दर्शन होगा और आपका दृष्टी कोण ज़रूर बदलेगा कहानिया राधे राधे तो माबाप का रोकना टोकना किसको पसंद है चाहे बाद छोटी हो चाहे बाद बड़ी हमें रोकना टोकना पसंद नहीं हमें लगता है कि हमारे माबाप बूढ़े हो चुके हैं या उनका जमाना अलग था और हमारा जमाना अलग है या फिर कभी लगता है कि वो हमें समझना ही चाहते ये बात मैं इसलिए कह रहे हूँ क्योंकि इन में से कुछ बाते मैं भी सूचती की अब मेरी मा मुझे छोटी बड़ी बातों पे जरूर टोकती है अब इस बात की चच्चा मैंने अपनी छोटी मामी से की छोटी मेरी मामी ने मुझे एक बहुत सुन्दर कहानी सुनाई उस कहानी से मेरा दृष्टी कोंड बदला अब मुझे समझ आया कि इस रोकने और टोकने में भी एक बात चुपी गी है और वो बात क्या है वो मैं आपको बताना चाहती हूँ इस कहानी के द्वारा मैं ये कहानी इसलिए सुनाना चाहती हूँ क्योंकि अगर एक भी बात आपके मन को छू जाए तो आपका रिष्टा अपने मामी